हेलो दोस्तों, आज बनाएँगे हम ये मूंग दाल के पकोड़े। और ये दाल मैंने रात को भिगो दी थी। अब मैंने सुबह इसका सारा पानी निकाल के इसको मैं पीस लूँगी और पीसेंगे इसको बिना पानी के ही, और ये अच्छे से पीस के तैयार हो जाती हैं। हाँ, आपके चार पाँच मिनट लेगी पीसने में। ये पीस के हो गई है तैयार। इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। ये देखिए जी, और ये निकालने के बाद इसमें दो तीन चीज़ें ऐड कर लेंगे। और ये बिना पानी के ही पीस पीसी जाती हैं, पानी डाल के ना पीसे से। इसमें अदरक टमा अदरक और लहसुन और हर, उसका हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें नमक डालेंगे थोड़ा सा। नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। ये देखिए, लाल मिर्ची पाउडर के बाद इसमें हम डाल देंगे जीरा अजवाइन। जीरा अजवाइन डालने के बाद इसमें हम डालेंगे हींग। और दोस्तों, ये पकोड़े बन के बहुत अच्छे से तैयार होते हैं। ये राम लड्डू नहीं है, ये पकोड़े हैं। राम लड्डू बनाने के लिए तो आपको दाल को बहुत ज़्यादा फेंटना पड़ता है, कम से कम दो से तीन घंटे तक। ठीक है जी, अब ये देखिए, हींग डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी मिक्स कर सकते हो, और मैं तो चम्मच की मदद से मिक्स कर रही हूँ। और इसको पाँच सात मिनट के लिए हम मिक्स मिक्स करेंगे। उसके बाद तेल कढ़ाई में गर्म है, उसके बाद हम इसकी छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाएंगे। ये देखिए, अब इसको फटाफट पकौड़ियाँ हम बना लेते हैं। और इन पकौड़ों को खाएंगे हम हरी मिर्च के साथ और चटनी के साथ। चटनी तो मैंने पहले ही बना के रखी हुई है, लेकिन मिर्च मैं बता देती हूँ आपको, बना के दिखाऊंगी। ये फटाफट सारी पकौड़ियाँ मैं तैयार कर लेती हूँ। और इनकी छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनानी है। और इन पकौड़ियों को आप दही में भी डाल के खा सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छी बन के तैयार होती हैं और बहुत अच्छी लगती भी हैं। और सारे पकौड़े डालने के बाद दो मिनट का वेट करना, उसके बाद इसको अच्छे से आप पलट देना। बहुत इजीली तरीके से पलट जाएगी। और इसको सेकने में कम से कम आपको सात आठ मिनट लग जाएंगे। इसके साथ साथ मैं मिर्च भी तैयार कर रही हूँ। मिर्च में कट मार लेना, साबुत मिर्च फ्राई ना करें क्योंकि वो ज़्यादा तेज़ उछटती है। तो ये देखिए जी, इनको सेकती रहती हूँ साथ साथ, और मिर्च का भी मैं कर लेती हूँ तैयारी। ये देखिए, इसको हिलाते रहना। ये देखिए, अभी इसका कलर बिल्कुल गोल्डन हो गया। अब इसको मैं निकाल लूँगी क्योंकि अंदर तक अच्छे से सिक गए हैं। ये देखिए, अब सारे पकौड़े मैं निकाल लूँगी। उसके बाद क्या करेंगे, हम लेंगे मिर्च। ठीक है जी, मिर्च लेने के बाद करेंगे कढ़ाई में ही फ्राई उसे। फ्राई मिर्च बहुत अच्छी लगती हैं क्योंकि उनका तीखापन ख़त्म हो जाता है। ठीक है जी, अब क्या करें, इनको रखेंगे हम साइड में। ठीक है, और इसके साथ ही पालक की चटनी और दही वाली चटनी है। और चलो जी, ये मैंने ली है चार पांच मिर्च हैं, इसको कर लिया फ्राई। ये देखिए, इसको अब अच्छे से हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद क्या करेंगे, इसको अच्छे से फिर दोबारा कट मार के अलग अलग कर देंगे। ये देखिए, बिल्कुल अलग कर देंगे इनको। और ये कम तीखे वाली मिर्च हैं। ठीक है, और अब इसमें डाल देंगे हम, हल्का ठंडा हो गया है ये तो इसमें हम डाल देंगे अब नमक। नमक डालने के बाद इसको हम खाएँगे पकोड़े के साथ। ये देखिए, इसको कर लेंगे अब मिक्स और इसको पकोड़े के साथ खाएँगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना ज़रूरी है। धन्यवाद दोस्तों।